नवशकार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है गर्मियों में लोगों की आदत होती है कि वो हर चीजों को फ्रिज में उठा कर रख देते हैं ये सोच कर कि ठंडे वाता वरण में ये खराब नहीं होंगे और कुछ दिन और चल जाएंगे जादतर लोग पके हुए पानी और खाने के अलावा फल सबसियां दूद आदी भी फ्रिज में रख देते हैं पर आपको ये बात जानी चाहिए कि आपको अपने फ्रिज के अंदर कौन सी चीज़े रखनी हैं और कौन सी नहीं आप में से कई लोगों को इस बारे में नहीं पता है गर्मियों में खीरे का सेवन काफी जाद किया जाता है और कई लोग खीरे को काफी दिनों तक अपने फ्रिज में संभाल कर रखते हैं गर्मे के मौसम में लोग ठंडा क्हीरा खाना पसंद करते हैं वहीं से कुछ दिनों तक चलाने के लिए फ्रिज में डाल कर भी रख लेते हैं लेकिन आपको इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि ये फ्रिज में दो या तीन दिन भी टिक नहीं पाते ऐसा इसलिए क्योंकि फ्रिज में रखने से खीरे का प्राकृतिक पानी सूख जाता है इसके अलावा इताईलीन गैस छोड़ने और केले और अन्य सबजियों और फलों के बीच खराब हो जाता है इसलिए खीरे को भूल कर भी फ्रिज में ना रखें कोशिश करें कि पहले तो उन्हें कम मातरा में खरीदें और फिर उन्हें बाहर गीले सूती तॉलिये में लपेट कर रखें ध्यान रखें कि तॉलिया सूखने से पहले उस पर आप पानी फिर से छिड़क दें तो आप भी अगर खीरे को जादा दिन तक चलाना चाहते हैं तो उसको फ्रिज में ना रखकर इस तरह से स्टोर करें इससे आपका खीरा ज्यादा दिन तक फ्रेश रहेगा और आपको इसके ज्यादा लाब मिलेंगे खलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा